प्रेंड नीम के पेड़ की आज हम पूजा करेंगे नीम का पेड़ हमारे जीवन में कितना महत रखता है बैज्ञानिक दिरिष्टिकोंड से भी और धार्मिक दिरिष्टिकोंड से इसमें सीतला माता का बास होता है असाल मास की सितला सत्मी है हम लोग संताण की सुख समृद्धि के लिए परिवार की सुख समृद्धि के लिए ब्रत करते हैं सत्मी का औह नीम के पेड़ की पूजा की जाती है अन्यों कि यहां ऐसे मान लता है भोली के बाद चैत्र मास की सब्टमी से शुरू करके और सामन मास की सब्टमी को पूरा किया जाता उस दिन समापन होता है तो हम लोग आज की दिन नीम के पेड़ की पूजा करते हैं अपने स्रध्धा नुसार आप से जो हो सके तो हम लोग किस तरह से नीम के पेड़ की पूजा करेंगी है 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 ऐसे लिए गी का दीपक जिलाएंगे दोहरी बक्ति रखे देखें दोहरी बक्ति रखी गई है दोहरी बक्ति रखेंगी है जलाया जाएगा फिर सिंदोज से ठीका ठीकते हैं हम लोग ठीका लगाते हैं नीम में कात बान तो कि आज सब कमी है इसके बाद जो है यह जो हमने यह हम लोटे में धार बनाते हैं इस धार में हल्दी गुण और जो है लॉंग डाली जाती है यह दार में द्रिश्टी कोर से भी अच्छा होता है और साइंटिफिक द्रिश्टी कोर से भी हम लोग जैसे अपने प्लांट्स में हल्दी से टीटमेंट करते हैं हल्दी एंटिसेप्टिक होती है हमारे प्लांट क के लिए फाइदा करती है कुड में बहुत सारे ततु पाए जाते हैं पुष्टिकता पाई जाती है गुल और इस तरह से हम लोग नेम में जल चुनाएंगे वे हल्दी वाला लॉंग दी लोग प्लांट में प्रयोग करती है इस तरह से हल्दी कहार दी और फिर चावल इस तरह से पेड़ में डाल दिया जाता है चिडिया वगएरा आएंगी खाएंगी इस तरह से हम लोग सफ्तमी के दिन पूजा करते हैं जितने ही आप विद्विधां से पूजा अपनी स्रधा भक्त के अंसार आप कैसे भी कर सकते हैं पूजा तो पूजा है लेकिन हम नहीं उठा सकती जो हमसे बन पड़ता है हम इस तरह से निम के पेड़ की सब्तमी के दिन पूजा करते हैं बाखिस सब दिन इसमें पानी तो हम जैसे अपने सब प्लांट में डालते हैं इस तरह से इसमें भी डालते हैं रोज लेकिन आज के दिन विसे इस पूजा का दिन हता है तो हम लोग पूजा करते हैं जैसी कि चुब का कल्यान करें जखका कल्यान करें परिवार का और अब जब करें लिए भुप फोड़ जब को ग्यान दो को बोच चुह अग्रों मुलों इतना महिया की जैंग